हलो दोस्तो मैं प्रदीव सुकला आपका STD EADDA में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे स्वस्त होंगे आपकी तैयारी बहुत बेहतरीन तरीके से चल रही होगी तो आज जो है हम लोग 4th class पढ़ने वाले हैं सीरीज की ठीक है नान वर्बल में जो है हम लोगों ने सीरीज की तीन क्लासे पढ़ी हैं जिसमें हम लोगों ने बहुत ही बहुत ही बहुत ही धमाकेदार कोशन लेके आया हूँ तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज क्लास को जो है कोशन के साथ में आज की क्लास का पहला कोशन है देखिए अब यहां पे दोखो एक सीरीज दीगे है डाइग्राम में ठीक है चुकि नॉन वर्बल की बात है नॉन वर्बल की जैसे ही बात आती है तो हमारे दिमाग में बात कि non-verbal मतलब picture region ठीक है जो भी question पुछा जाएगा वो diagram पर based पुछा जाएगा अब यहाँ पर जब बात हो रही है series की तो जो series है वो भी आपकी diagram पर based होगी अब diagram पर जब based है देखो तो यह दोखो आपके डायरेक्शन के बारे में समझना होगा यह दोखो डायरेक्शन और एंगल के बारे में अगर मैं आपको बताओं तो यह दोखो आपके डायरेक्शन टोटल आपके आठ डायरेक्शन होते हैं और उन आठ डायरेक्शनों में कुछ आपके एंगल भी होते हैं ये आपके total 8 direction है ये इस center point के द्वारा आपस में connected होते है ये direction आपका east होता है ये direction आपका west होता है ठीक है ना ये direction आपका north होता है और ये direction आपका south होता है ये direction आपका south east होता है ये direction आपका south west होता है ठीक है ना ये direction आपका जो है north west होता है और यह direction आपका north east होता है ठीक है ना north east direction clear है और यह आपका center point है जहां से आपके आठो direction आपस में connected है अगर यहाँ पे हम बात करें angle की तो यह पूरा angle आपका 90 degree का होता है यह पूरा angle आपका 90 degree का होता है ठीक है ना यह पूरा angle आपका 90 degree का होता है ठीक है कितने degree का होता है यह पूरा angle आपका 90 degree का होता है ठीक है और जो आपकी beach की direction होती है यह इस 90 degree को 45 degree 45 degree में divide कर देता है 45-45 Degree में क्या आपiko divided कर देता है इतनी बात clear हो गई अप चलते हैं अपने question पर ठीक है निहीं डाइग्राम ऑ आप गडी की प्रीदिशामें अब देखो अगर हम डैरेक्शन की बात कर एऔं पर तो यह इस प्रकार से जबन चलेंगे जब east से south west north की तरफ चलेंगे तो यह क्या होगा आपका यह clockwise direction यह clockwise moment है और जब आप west से south east की तरफ आएंगे तो यह आपका anti clockwise moment होगा अब यहाँ पे देखिए जैसे यहाँ पे आपका जो है पहले यह circle यहाँ पे था फिर यह circle यहाँ पे आया आप देखो पहले circle का direction की बात करें तो पहले circle कहां था आपका north west में अब इस circle कहां गया वेस्ट में तो कितने degree moment हुआ आपने कहा इसके इसमें 45 degree का moment हुआ 45 degree का moment हुआ और किस प्रकार से एंटी clockwise किस प्रकार से एंटी clockwise 45 degree moment हुआ फिर देखिए यह diagram यहाँ से यहाँ पहुँच गया तो देखो यहाँ से यह 45 यह 45 तो अब जो है moment कितने degree का हुआ 90 degree का हुआ इतने angle को हम 45 महनना है यह पूरा यह इस कोने से इस कोने तक का angle आपका 90 degree का है तीक है ना तो दोखो इस मीडल से यह मेडल पहुँचे तो यह 45 15 कितना degree हो गया 90 degree इसके बाद यहाँ से यहाँ गया फिर यह यहाँ पहुच गया तो आप ने कहा यह हो गया 135 degree का moment चुकि यह 45 है पूरा 90 है 135 हो गया तो अब आप देखिए पहले 45 है पहले आपका जो है मुमेंट कितना है आपने कहा 45 डिगरी फिर है आपका 90 डिगरी फिर है 135 डिगरी तो आपका 180 डिगरी होना चाहिए कितना होना चाहिए 180 डिगरी ठीक है ना 180 डिगरी आपका मुमेंट होन तो जब 180 होगा तो आप आपको ये इस किनारे पर मिलेगा कि आपका 90 ये 90 और ये 90 यह आपको यहां पर मिलेगा चुकि पूरा आपका किसमें आपका फिफथ वाले में तो फिपध आपका सही आंसर हो जाएगा तो आपका जो फिप्त हैं बिलकुल सही आंसर होगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कोश्चन पर आते हैं अगले कोश्चन का आंसर बताईए देखे यह आपका प्रॉबलम फिगर यह आपका आंसर फिगर आपको बताना है कि A, B, C, D में जो चार फिगर आपको दिए गए हैं इसके पांचवा फिगर क्या होगा ठीक है 1, 2, 3, 4 में से कौन सा आपका सही होगा ठीक है तो यहाँ पे देखो एक method होगा एक logic होगा कि किस हिसाब से diagram आगे बढ़ रहे हैं जैसे आपने यहाँ पे देखा कितने आपके अभी देखो यह सारे जो आपके diagram दिए गए हैं उनमें जो आपका logic दिख रहा है वो है आपका उनकी side पर आधारित ठीक है ना उनकी भुजाओं पर आधारित जैसे यहाँ पे देखे कितनी भुजाओं है 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 कितनी भुजाओं हैं? 8 है इसमें अगर देखे कितनी है 1, 2, 3, 4, 5, and यह हो जाएगा आपका 6 6 हैं पहले देखे कितनी हो गई? 1, 2, 3, 4, 5, 6 है पहले कितनी थी आपके इसमें? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो यहाँ कितनी हो गई? आपके 2, 2, 4, 2, 2, 4, 2, 6, 7, कहीं एक छुट गई गया? हाँ देखे एक छुट गई फिर चार इनको count करो भाई साहिस है कोई बात नहीं एक छुट गई थी नहीं यहाँ पर देखो यह 1 यह ऐसे नहीं ऐसे count करते बता हैं नहीं ठीक तो है ऐसी count करो 1, फिर आपका यह 2 यह भुजा 3 यह भुजा 4 यह भुजा आपकी 5 यह 6 और यह भुजा हो गई 7 साथ भुजाएं पहले आठ फिर साथ एक कम गई अब यहाँ देखो जरा 1, 2, 3, 4, 5 यह हो गई 6 पहले आठ भुजाएं फिर साथ भुजाएं अब छे भुजाएं अब कितनी है यह देखो यहाँ पर 5 एक, एक, दो, तीन, चार, यह हो गई 5 5 भुजाएं हो गई तो अब कितनी होगी आप 4 चुकि पहले देखो पहले सुरुवात में कितनी साथ ने थी पहले 8, फिर 7, फिर 6, फिर 5 अब कितनी साथ होगी 4 साथ है फार साथ किसमें है सिंपल साथ है आपका आपको simple दिख रहा है कि जो 3 में दिया गया है डाइग्राम उसे में 4 साइडे मागी किसी में नहीं है तो आपका जो 3 में डाइग्राम दिया गया बिल्कुल सही आंसर होगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगले question पर आते हैं अगले question का आंसर बताइए भई अब देखिए ABCD में आपको ये डाइग्राम दिया गया है आपको बताना है कि यहाँ पर 12345 में कौन सा आपका सही होगा तो यहाँ पर अगर देखिए कि moment किस प्रकार से है तो आप देखेंगे पहले single line थी ठीक है ना फिर एक line यहाँ नीचे बढ़ाएगी पहले single थी फिर एक line यहाँ बढ़ाएदी गई इसके बाद फिर एक line आपकी यहाँ पर दूसरी वाली तीसरी वाली बढ़ादी गई पहले single फिर पहले single line थी पहले एक line थी फिर दो line दोखो, यहाँ पर आपका बढ़ा, फिर नीचे बढ़िए, फिर इसका नीचे फिर बराबर हो गई दोनों में, अब जो है, यहाँ पर बढ़ेगी, यहाँ पर इस प्रकार से, यह बढ़ेगी, ठीक है ना, जो इसके पांचवाँ फिकर होगा, वहाँ पर लाइन इसकी आने पांचमी ठीक है ना तो जो आपकी पांचमी लाइन होगी हो यहां पर होगी ठीक है क्लियर इतनी बात तो आपने कहा कि यहां पर जो है यह डाइग्राम तो नहीं होगा यह भी नहीं होगा यह आपका सही होगा बागी यह सब गलत है तो यहां पर बढ़ने की है तो यहां पर जो आंसर हो जाएगा वो आपका थर्ड बिल्कुल सही आंसर होगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कोशन के आते हैं अगले कोशन का आंसर बताईए भे A, B, C, D में आपको जो है ये एक सीरीज दी गई है डाइग्राम की आपको बताना है कि इसमें जो है 1, 2, 3, 4, 5 में कौन सा आपका सही आंसर होगा बहुत ही आसान कोशन है जल्दी से आंसर बताएं इसमें कौन सा हो सकता है 1, 2, 3, 4, 5 में कौन सा डाइग्राम आपका सही होगा तो अगर आप यहाँ पर देखें तो बहुत हो बाकी डाइग्राम सब में सेम है केवल जो चेंजमेंट हो रहा है इस अंदर वाली आकरती में चेंज हो रहा है तो सबसे पहले देखो क्या हुआ सबसे पहले इतनी आकरती को गायब कर दिया गया तो यह वाली आकरती यह जो मैंने ब्लू कर दी है यह आकरती आपकी क्या कर दी गई यह आकरती पूरी की पूरी गायब कर दी गई ठीक है ना इसके बाद जब आप B को C से जोड़ते हैं तो यहां पर देखते हैं जो यह आकर अक्रति है जो यह अक्रति है इसको पूरा का पूरा गायब कर दिया गया जो यह अक्रति को मैंने ब्लू कर दिया यह पूरी की पूरी गायब हो गई ठीक है ना यह पूरी की पूरी गायब कर दी गई इसके वाद फिर जब आगे बढ़े तो अब यह हाफ वाला भी उपर से ह हाफ और नीचे से जो है फूल अब यह आक्रति गाय है अब यहां पर यह आ अगई देखो सबसे पहले हाफ पुरा का पूरा गाई आ गया फिर उपर से हाफ गाय कर दी को पहले पहले जो है यहां पी समझो पहले उसने क्या कर दिया half आकरती गायब की फिर आपने उसने पूरी की पूरी full one का मतलब full half का मतलब half ठीक है ना तो यहां पे half फिर उसने पूरी आकरती गायब की फिर half गायब की तो अब पूरी की आंसर आप फस्ट मतलगा दीजेगा नहीं आंसर गलत हो जाएगा एक सिंपल से कोश्चन का जो सिंपल सा आंसर है वह आप गलत दे देंगे ठीक है ना तुकि देख रहो पहले हाफ गायब हुई फिर नीचे से फुल गायब हुई फिर हाफ गायब हो गई तो अब किसकी बारी है फुल गायब होने की तो पूरी की पूरी आकरती यहां पे से गायब हो जाएगी ऑप्सन जो थर्ड में दिया गया है अंदर कुछ भी नहीं बच्छेगा पूरा ब्लैंक रहेगा तो आपका थर्ड में दीगे यह आकरती में कुछ सही आंसर होगा ठीक है चली आगे बढ новンद E में कौन सा डाइगराम आपका आएगा तो आप देखे यहां पे जो है यहां पे एक जो एरो दिया गया है आपको क्लॉकवाईज दिया गया है ठीक है क्लियर है अच्छा एक चीज़ और यहां पे पहले एक एरो है यहां पे दो है यहां पे तीन है यहां पे चार है तो जो अगली आकरती आगे उसमें कितने और होंगे पांच होंगे जो अगली आकरती उसमें कितने और होंगे पांच एरो होंगे अगर पांच एरो है त तो ज़र अपने एरो से confirm कर लो आपने का 1, 2, 3, 4, 5 यह हो सकता है 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह नहीं हो सकता यह तो होगा ही नहीं 1, 2, 3, 4, 5 यह भी हो सकता यह भी नहीं होगा अब देखो 1 और 4 में कोई एक आपका सही होगा अब आपको ताना कौन साइस में सही होगा ज़रा उसको होगत है तो यहां पर ज़रा देखिए अगर हम बात करें तो A में क्लॉक वाइव एरो है फिर जो आपका B वाला डाइगराम है B में आपके anti-clockwise arrow दिये गए है anti-clockwise arrow दिये गए है ठीक है ना कैसे arrow दिये गए है anti-clockwise arrow दिये गए है फिर जब आपके C की बारी आती है जब फिर से C की बारी आती है तो clockwise arrow है clockwise arrow ठीक है ना clockwise arrow दिये गए है तो आप एक चीज़ मुझे बताओ कि पहले clockwise था पहले clockwise था फिर second में anticlockwise आया फिर third में clockwise आया तो fourth में फिर क्या आएगा फिर से आपका anticlockwise आएगा दी में आपका क्या आएगा दी में आएगा anticlockwise और जो आपका E आएगा आपका clockwise क्या आएगा clockwise ठीक है देखिए clockwise, anticlockwise, clockwise, anticlockwise तो अब जो पांच आएगे arrow वो clockwise में आएगे अर्थात इस प्रकार से आएगे ठीक है अब अगर one और fourth की बात करें तो first में आपका जो है यहां fourth में आए फिर्ष्ट में आपका clockwise है और second में आपका जो है Sorry, first में आपका anticlockwise है masih आपका यह होता है clockwise, यह तो आपका क्या हो जाएगा anticlockwise है बात इस परकार से आप बैठें है आपका चेहरा मेरी तरफ है, board की तरफ है तो यह होगा clockwise ही इस परकार से और इस परकार से होगा anticlockwise तो ये anti-clockwise में हैं तो answer जो सही होगा और fourth सही होगा कौन सही होगा first आपका गलत होगा तो fourth आपका जो fourth में दिया गया diagram विल्कुल सही answer होगा ठीक है चली आगे बढ़ते हैं अगले question पे आते हैं अगले question का answer बताइए भई ये आपका problem figure है ये आपका answer figure है आपको बताना है कि इसमें कौन सा आपका सही होगा A, B, C, D के बाद कौन सा diagram आपका आएगा 1, 2, 3, 4, 5 में कौन सा सही होगा first सही होगा, second सही होगा, third सही होगा, fourth सही होगा fifth सही होगा तो अगर हम यहाँ पे diagram में जो आपका जो है 45 degree ठीक है ना और इसी प्रकार से यह है आपका 45 degree यह है आपका 45 degree ठीक है इसके बाद यहाँ पे आपका 45 degree यहाँ पे आपका moment कितना है 45 degree ठीक है ना इसका moment कितना है 90 degree इसका moment कितना है आपका 90 degree ठीक है अब दोखो एक का moment clockwise है और एक का moment anti clockwise है तो जो आपका square है उसका moment आपका clockwise है और जो आपका triangle है उसका moment anti-clockwise है तो पहले उसका 45 degree फिर 90 degree आप देखिए जब यहाँ से बात आती है तो यहाँ पे आ गया तो यह आपका 45 degree अभी भी चलना है भी यह 45 degree anti-clockwise और जो आपका जो है ट्रेंगल है यहां से यहां से कहां पहुँच गया यहां से यहां पर पहुँच गया और यह जो आपका एंगल है यह हो गया आपका 135 degree तो आप एक चीज़ यहाँ पर देखिए एक चीज़ ज़रा देखें अगर मैं square की बात करूँ अगर मैं square की बात करूँ तो square में आपका लगातार 45 degree anti-clockwise moment हो रहा है ठीक है ना लगातार 45 degree 45 degree anti-clockwise moment हो रहा है लेकिन अगर मैं बात करूँ triangle की तो triangle में आप देखेंगे कि पहले आपका 45 degree था पहले आपका कितना था 45 degree square में anti-clockwise नहीं square में आपका clockwise moment है यह clockwise होता है ना anti-clockwise moment तो आपका triangle में है ठीक है ना किसमें है triangle में triangle moment किस प्रकार से 45 फिर जो आपका 90 फिर आपका 135 आप कितना होगा 180 इस प्रकार से बढ़ेगा चुकि हर बार 45 बढ़ जाएगा हर बार 45 क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा ठीक है न तो अब देखो यहां पर जो अगला डाइग्राम यहां पर आएगा डी के बाद वहाँ पर आपका square आएगा यहाँ पर square आएगा यहाँ पर और देखो यह हो गया 40 यह आपका हो गया 90 यहाँ पर 90 यह diagram आएगा आपका यहाँ पर चुकि 180 होगा ना तो 180 मतलब यह दोखो आपका यह हो गया 90 भाई यहाँ से यह हो गया 45 45 का यह हो गया आपका 90 और यह हो गया 45 पूरा का पूरा मुमेंट हो गया 180 डिगरी तो 180 डिगरी आपोजिट ही तो होता है तो अगर यह उपर है तो नीचे आ जाएगा तो यह इस प्रकास डाइग्राम आपको मिलेंगे तो आप सन जो फिफ्ट में दिया गया बिल्कुल सही ह होगा कि बांक की किसी में दिया ही नहीं गया और हाँ एक बात और है कि यहां पर जो हमारा चाल है उसके जो है उसमें कोई rpm पिस पहला वादा आंसर उन्हगार। फिफ्ट बिल्कुल सही होगा ठीक है बहुत लोग गलती फिफ्ट और फिफ्ट में कर सकते हैं तो फिफ्ट आंसर नहीं देना क्योंकि आपके ट्रेंगल में केवल एंगल का चेंजमेंट हो रहा है उस ट्रेंगल में कोई चेंजमेंट नहीं हो रहा है ठीक है ना तो आंसर आ सापका सही होगा तो A, B, C, D की अगर हम बात करें कि हाँ पर तो यह आपको डाइगराम दिया गया है अच्छा है जो इस्टार दिया गया है इस्टार आपके चारों में आया है इस्टार चारों में आ तो पांचों में भी इस्टार आएगा अब इस्टार में कोई चेंजमें रही है इस्टार में कोई चेंजमेंट है चेंजमेंट किसमें है जो इस्टार के साथ में जो यह सरकल बना हुआ है इस्टार के साथ में जो सरकल बना उसमें चेंजमेंट है अब उसमें जो चेंजमेंट है वो आपको जो है कितने डिगरी का जो है मुवमेंट हो रहा है यह ज ग्लॉक्वाइज फिर यहां से यहां पर आएगा तो यह भी फोस्ते फार डिग्री टीघ्री उर्ण और यहां से इसे किनारे पर यह इस किनारे पे मिलेगा और इस किनारे पे कहां पे है इसमें भी नहीं है ठीक है ना इसमें भी नहीं है इसमें भी नहीं है इसमें देखो ना तो इसमें ना तो इसमें यहीं पे तो मिलेगा 45 डिक्री इतनी तो होता है जब 45 डिक्री तो इस किनारे पे मिलेगा तो आपसन तर्ड बिलकुल सही आंसर होगा ठीक है ना तर्ड में जो दिया गया है आपका वो बिलकुल सही आंसर होगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कोशन पर आते हैं अगले कोशन का आंसर मुझे बताईये भई क्या होगा यह आपका problem figure है यह आपका answer figure है ठीक है ना अब पर देखें तो यहां पर देखो पहले तो आपको यह जो है यहां पर एक ब्लैक सरकल दिया अच्छा ब्लैक सरकल पहले उपर की तरफ था फिर 180 डिग्री यह बदल गया यह अगले वाले डाइग्राम में 180 डिग्री क्या हो गया मुप कर गया दूसरी बात जब ये 180 डिग्री मूप कर गया तो पूरा का पूरा डाइग्राम 180 डिग्री मूप कर गया पूरा का पूरा डाइग्राम 180 डिग्री मूप कर गया और एक यहाँ पर लाइन बढ़ा दी कि यह वाली यहाँ पर यह वाली देखो लाइन नहीं आ गई यह वाली लाइन बढ़ गई देखो पहले इतना था अभी एक लाइन और बढ़ गई ठीक है ना इसके बाद जब आगे बाद फिर से 180 डिगरी मुवमेंट फिर से 180 डिगरी का मुवमेंट हो गया इसमें दोगो पूरा का 180 डिगरी अब देखो यहां पे तो यह तो नीचे हो और यह जो आपका इधर है तो जो को पहले इतना था पहले इतना था फिर इतना था अब यह लाइन और बढ़ गई यह लाइन से में और आ गई ठीक है ना तो अब जो अगला डाइगराम आएगा अब जो अगला डाइगराम है तो इसमें तो 180 डिगरी का मुवमेंट हो गा इसमें तो आपका 180 degree का moment हो जाएगा 180 degree का moment हो जाएगा तो ये तो आपको उपर की तरफ दिखेगा और दूसरी बात यहाँ पे एक line भी आपको मिलेगी यहाँ पे एक line भी और आगे मिलेगी दो फिर तीन फिर इसके बाद चार आप कितनी हो गई हो गई 5 तो आप हो जाएगी 6 ठीक है तो दिखो जारा यहाँ पे क्या पहला वाला सही होगा आपने कहा नहीं यह अब उपर को दिखेगा यह अब उपर को second भी सही नहीं होगा second भी आपका सही नहीं होगा यहाँ पे अगर हम बात करें तो क्या आपका जो है ये सही होगा क्या तो आपने कहा ये उपर की तरफ होगा ये नीचे की तरफ होगा और लाइन इधर की तरफ बढ़ेगी ये भी सही नहीं होगा ये भी सही नहीं है ये सही होगा ये सही है फिफ्ट वाला देखो ये 180 डिग्री तो ये उपर की तरब जाएगा ये वाला नीचे की तरब जाएगा और यहाँ एक line last में बढ़ जाएगी तो ये तो बढ़ गई ये line बढ़ेगी ये वाली तो ये line बढ़ जाएगी तो इसलिए जो है जो 5 में दिया गया वो आपका बिल्कुल सही डाइग्राम होगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कॉस्चन पर आते हैं अगले कॉस्चन का आंसर बताइए भे यह आपका प्रॉब्लम फिगर है यह आपका आंसर फिगर है आपको बताना है किसमें जो है 12345 में कौन सा आपका सही होगा तो ABCD में जो आपको डाइग्राम दिये गए उनमें किस प्रकार से मुवमेंट हो रहा है यह आपको देखना है आपको अगर सही से मुवमेंट पता करना है तो आपको डाइरेक्शन को समझना होगा क्योंकि यहाँ पर डाइरेक्शन का बहुत बड़ा रोल होता जैसे अगर हम यहाँ पर डाइरेक्शन की बात कर लें तो बहुत आसानी से हम हर चीज़ को समझ जाएंगे देखो यह आपके चार डाइरेक्शन है यह इस्ट यह वेस्ट यह नॉर्थ और यह साउथ अगर हम यहाँ पर एंगल की बात करते हैं पूरा एंगल आपका 90 डिगरी का होता है यह पूरा एंगल आपका 90 डिगरी का होता है ठीक है ना तो पूरा जो सरकल है वो आपके कितने का होगा 360 डिगरी का 360 डिगरी का होता है अब ज़ला यहां पर देखें अगर यहां पर हम देखें तो यहां पर आपका जो है moment किस प्रगार से उसको ज़ला देखना पड़ेगा तो यहां पर देखिए सबसे पहले यह circle ट्रेंगल पहुंचा यहां यह circle यह square आया यहां यह पहुंचा यहां और यह पहुंचा यहां ठ सब में मुवमेंट हो गया क्लॉक वाइज 90 डिगरी चुकि सब एक एक खाने आगे बढ़ गए ठीक है फिर आगे देखिए यह जो है आगे जब बात आई तो इन में दोनों में यह यहां से इंटर चेंज और यह दोनों आपस में इंटर चेंज ठीक है यह यहां से और यह यहां पहुचा क्लॉक वाइज यह यहां आया क्लॉक वाइज यह यहां गया क्लॉक वाइज तो अब जब आगे बात आएगी जब आगे बात आएगी डी के बाद इसे जो कि एका निकाला हमने बी से बी का निकाला सी से सी से निकाला हमने डी को अब डी से हम निकालेंगे जब e को तो देखो इन दोनों में क्या हो जाएगा इन दोनों में अब 180 डिग्री में आपस में जो है चेंजमेंट होगा 180 डिग्री में आपस में चेंजमेंट होगा तो square आएगा इधर और आपका पहला ही सही हो जाएगा पहला ही सही होगा चुकि square आएगा इधर arrow जाएगा यहां सरकल यहां और ट्रेंगल यहां बाकी यह कोई भी आपका सही नहीं है बाकी कोई भी आपका सही नहीं है ठीक है ना चुकि यहां पर आपका आना चाहिए सरकल तो सरकल देखो किसमें है क्यों इसमें था और फोर में था लेकिन फोर में इधर आपका क्या था इधर आना आपका क्या था एरोथ इसलिए वो गलत है तो पहला ही सही है और जब पहला सही होगे तो बागी हमें किसी को चेक करने की जरूरत भी नहीं है चलिए आगे बढ़ते हैं अगले कोश्चन पर आते हैं अगले कोश्चन का अंसर जब बताइए भई तो यह देखो A B C D में आपक कोई एक डाइग्राम की सीरी्स दी गई हैं आपको बता ना कि E में कोंसा डाइगराम आएगा फर्स्ट सेकेंड थर्ड फॉर्स फिफ्ट में कौनसा आपका सही होगा तो यहाँ पर देखें यहाँ पे अगर आप देखें तो पहले देखो यहाँ पे जो है आपका A में जो यह आपका बलेक वाला ट्रेंगल है वो इधर है B में बलेक ट्रेंगल इधर आ गया फिर C में बलेक ट्रेंगल यहाँ पे आ गया फिर D में बलेक ट्रेंगल यहाँ पे आ गया अब अगर आप इस सीरीज को ऐसे बनाएं कि A जो figure है उसका relation किसे है C से जो B का figure है उसका relation किसे है आपका D से तो अब बताओ alternate में C का relation किसे होगा E वाले diagram से होगा भाई A के बराबर किसे है A बराबर किसके है तो A बरावर आपका C के है तो C बरावर किसके हो जाएगा E के तो E में जो डाइगराम आएगा वो C के जैसा आएगा E में जो भी डाइगराम आएगा वो C के जैसा आएगा जैसा C में दिया है तो जैसा डाइगराम C में दिया है वैसा आपका इन पांचों में किसमें दिया है वो आप निकालो तुरंट आपका अंसर आजाएगा वही इन पांचों में जिसमें आपका सी जैसा डाइगराम दिया आगया होगा वही तो आपका सही होगा पहला तो गलत है ये भी गलत है ठीक है न ये भी गलत है आपका अंसर कौन सा है आपका अंसर जो है C जैसा कौन सा है फॉर्थ वाला है फॉर्थ आपका सही हो जाएगा सिंपल सी बात जैसा डाइगराम C में दिया है वैसा ही डाइगराम E में आएगा चुकि जैसा डाइगराम B में दिया है वैसा D में है अगर F की बात करेंगे तो F में वैसा ही डाइगराम आएगा जैसा D में दिया है तो E में C के जैसा डाइगराम आएगा इसलिए आपका आंसर 4 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ठीक है? अगे बढ़ते हैं अगले कोश्चन पे आता है अगले कोश्चन का आंसर बताइए भए यह आपका प्रॉब्लम फिगर है यह आपका आंसर फिगर है आप बताना है कि 1,2,3,4,5 में जो दिये गए डाइगराम उसमें से कौन सा आपका सही होगा तो अगर अब यहाँ पर देखें अगर हम उपर सीरीज में जला देखें कि क्या लॉजिक लगेगा तो आपने कहा कि पहले तो यह सिंगल थे पहले यह सिंगल थे फिर इन्होंने जो है क्या किया कि सरकारी जमीन थी और सरकारी जमी में इन्होंने कबजा करना इस्टार्ट कर दिया इन्हों का भी इसमें मैं भी अपने मकान को और तोर सा बढ़ा देता हूँ क्या दिक्कत है तो इन्होंने जो है उसको अपनी जमीन समझ के उसमें अपने मकान को और ज़ता बड़ा बनाना चाहा तो सबसे पहले यहां पे सिंगल फिर इन्हों ने एक दिवाल और खड़ी कर दी फिर इन्हों ने इसमें एक दिवाल तो को यह खड़ी कर दी इसके बाद यहां से इन्हों ने यह दिवाल खड़ी कर दी ठीके ने यह दिवाल और आगे बढ़ा दिया फिर जब इनके पास पैसा हुआ तो इन्होंने फिर जाके इस दिवाल को यहां से जोड़ दिया और ये एक कमरा बनके तयार हो गया ये एक कमरा बनके क्या हो गया तयार हो गया इसके बावजुद अब जो है अब जो है यही लाइन भी और आगे बढ़ेगी यही लाइन भी और आगे बढ़ेगी उपर के कमरों में भी आपका क्या होगा डिवीजन होगा एक कमरा इसने नहीं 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 खोला जा सकता ना वह तो पहले से बंद है ठीक है न तो यह तो नहीं होगा हाँ यह हो सकता है यह भी नहीं होगा चुकि देखो दो लाइन एक सकता है केवल एक लाइन बढ़ेगी केवल एक दीवाल खड़ी होगी चाहे वो आगे खड़ी कर लो चाहे उपर के तरफ खड़ी कर लो क्या दोनों दीवाल खड़ी हो पाई गया नहीं यह भी नहीं हो तो अब जो है आपका तीसरे में जो आख्रती दी गई है वो बिलकुल सही अंसर होगा तो आप इस प्रकार से बहुत आसान तरीके से सिरीज के कोश्चन को नानवर वर्वल में सॉल्व कर सकते हैं के बहुत आसान होता है ठीके ना इसने कि उसलुआ कि सौल करें गैनानिथ में कि एब दीञान को देखा ॐ पूरे डाइप और वोड्श लखना की जरूरत ही नहीं पड़ी तो इस प्रकार से मेंermeantic आपके एक्जाम में भी आते हैं ऐसा नहीं कि उसमें कोई बहुत बड़ा ऐसा कोशन पूछ ले जो बने ही ना लेकिन होता क्या कि जैसे हमने कोश्चन देखा कि वह नौन वर्बल कर सिरीच के कोश्चन है नहीं यह और मुझसे तो नहीं बनेगा नौन वर्बल पूछ लिया वहाँ पर तो डाइग्राम दिए गए डाइग्राम उसे बनते ही नहीं तो आप एक बर कोश्चन तो कर यह हर चीज आपसे बनेगी ठीक है ना कोश्चन करने वालों की कभी हार नहीं होती अगर आप जो है किसी चीज को पाने की चाहा तरक लिए मुझे चाहिए तो वो ची उसको मिलाने में आपका साथ देती है ठीक better सारी काइना सो दती क नहीं यार इन दोनों का मिलन होना क्याовые तुथ वही प्रेंव ही प्रें अप जो है अपनी नोकरी से करे झिस दिन आपने वो प्रेंडियां ना की मुझे चाहिए मुझे यह मिलके रहना चाहिए उस दिन आप देख लीजेगा आपको जरूर उससे जब इतना प्यार हो जाएगा सोरी तो अपने आप सारी काइनात आपको जो है उसका उसके उसका साथ दिलाने में उसके साथ मिलाने में सारी काईनाथ आपका साथ देगी कि नहीं यार ये बंदे को इसके साथ में जरूर जाना जा स्टिये ठीक है न तो वही शारी चीज़ें इसलिए जो है मेहनत करते रहिए मेहनत जब करेंगे जब किसी चीज़में आपको ज़या कि तो फिर उसका गिरनाताय हैं, तो वो कभी मत करिये, आप एक चीज़ कर लीजिए, कि करना क्या है, और जो डिसाइड कर लीजिए, जो करना है, कि हाँ मुझे यार ये करना है, उसके आगे कभी कुछ कोई कहता भी है, कि नहीं है, तुम ये कर लो, यार मैं नहीं कर सकता, चु कoberta को हरी चीज आती होगी, ठीक है भाप आपो हरा चीजे से कि मतलब मैं जहाए कि मुझे थो बनती है, मैथ सब कुछ आरा हूँ निए बात गलत है, भाई मैं कोई भगवान नहीं हूँ, ठीक मुझे फिर बन जाएगी, हो सकता है कोई question मुझसे भी ना बने मैं तो लॉजिक लगाना चाहिए हमें कोई भी question देखके के अभी हारना नहीं चाहिए हम लास्zufल लड़ेंगे विस्सप्थ हम पूरी करेंगे जब नहीं बनेघा धिछा जाएगा लेंगा लेकिन कोछिस करेदिमाख लगाईए अपने दिमार्ग भई reasoning क्या है आईक्यू लेवल को बढ़ाने के लिए reasoning आपसे पुछी आती है reasoning आपके paper में क्यों आती है बहुत बच्चों ने कुछ आसा reasoning हमारे paper में क्यों पुछ आती है मैटा कुछ नहीं reasoning reasoning में मतलब क्यों IQ level बढ़ाना आप जो है इस डाइग्राम को देखे कितनी जल्दी आंसर दे पाते हैं आप सही आंसर दे पाते हैं कि नहीं दे पाते हैं ऐसा तो नहीं कि आप एक डाइग्राम को भी सही न बता पाएं कितने अच्छे से तिंग कर पाते हैं कितनी जल्दी आप अच्छे से सूच पाते हैं उस शीच के बारे में आप से कहा गए यह डाइग्राम है यह कमरा बनाना है अब एक कमरा और आप कैसे बनाके तैयार करो गे समान मेरे पास इतना ही है सुन्दर भी दिखना चाहिए अच्छा भी दिखना चाहिए तो वहां पर आपका IQ लेबल चेक होता है कि हाँ भाई इसनी तुरंत सेकंडों में आंसर दे दिया और जब आप एक्जाम देने जाते हैं आप देखते हैं कि 15 मिनट में आपने 30 कोशन सॉल्व कर दिये कैसे 10 मिनट में कोई 10 मिनट में 30 कोशन सॉल्व कर दिये कैसे उसका IQ लोगल इतना अच्छा है वो चीजों को पकड़ पा रहा है लेकिन वह ऐसे नहीं हुआ उसने मेहनत की है उसने प्रैक्टिस की उसने सीखा है तो किसी चीज़ को सीखने के लिए अगे बढ़ता है तो ऐसा नहीं है आपको मैंने ती चौथी क्लास है हमाई स्रीज की ठीक है ना यह इसलिए मैंने कराए चुकि आपको जो है उनकोशन की कोशन की प्रैक्टिस हो जाए और जब इनसे रिलेटेट कोशन आप से एक्जाम में कभी पूछे जाएंगे तो अंदर डारेक्ट आंसर देत होगे भाई जैसे कोई भी आप टॉपिक पढ़ते हैं रिजिनिंग में उसके जैसे ही कोशन तो पूछे आते हैं उससे बाहर वो क्या पूछेगा तो वही सारी चीज़ें लॉजिक और चीजों को जड़ा सोचना स्टार्ट करिए थोड़ा सा फिगर है यह आपके आंसर फिगर है आपको जो है A, B, C, D में एक सीरीज दी गई है आपको बताना है कि D के बाद E में कौन सा डाइगराम इन पांचों में आएगा फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फॉर्थ, की फिप्थ तो आप देखो यहाँ पे सबसे पहले आप यह देखें कि यहाँ पे बांकी तो सब कुछ बराबर है, स्क्वाइर है, स्क्वाइर में आपके आठ पार्ट है, आठ खाने हैं, लेकिन यहाँ पे जो यह लाइनिंग वाला पार्ट है, यह लगातार आपका जो है एंटी क्लॉक वाइज डिरेक्शन बढ़ रहा है, देखो देख लो, कितने कितने, तो आपने कहा पहले तो यहाँ पे आ गया, ठीक है ना, पहले तो फस्ट में आया, फिर आपका यह फस्ट सेकेंड में आ गया तो अब यह फूर्थ में आएगा, फिर इसके बाद यह फस्ट सेकेंड और थर्ड यहाँ पे आ गया, ठीक है ना, थर् पर आएगा अब यह यहां पर आएगा क्यों कि दो पहले उस एक खाना बढ़ा फिर एक और दो दूसरे में आ गया फिर एक दो और तीन तीसरे में आ गया दूसरे में आ गया है ठीक है ना अब यह एक दो तीन अब यह चोथे में आएगा जब चोथे में आएगा तो यहां प आपका सही आंसर हो जाएगा, जो आपका डाइग्राम दिया गया बिल्कुल आपका सही आंसर होगा, ठीक है, तो देखी कितना आसान है, ऐसे ही आसान आसान कोशन एकजाम में भी पूछे आते हैं, जिनको आप बहुत आसानी से सौल्व कर सकते हैं, ठीक है, चलिए आगे पौर्थ, फिफ्ट में कौन सा आपका फिगर सही होगा, ठीक है, तो अब देखी यहाँ पे, अगर हम सरकल की बात करें, तो सरकल में जो है आपके, जो बाकी चीज़ें, वो सब सामान है, केवल एक जी है, जो एरो है, वो लगातार बढ़ रहा है, अब देखो यहाँ पे, यह एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, गेरा, और यह हो गया बारा, ठीक है न, तो यह तो हो गई आपकी, अगर हम बात करें तो क्लॉक, क्लॉक में सारे नमर हम लग दिये, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, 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 बारा, ज ज़रा यहां पर देखिए एक arrow है जो पहले आपका कहां था 12 में एक arrow है जो पहले 12 में था अब वो कहां पहुंच गया तो आपने कहां 1 में अब इसके बाद कहां पहुंच तो आपने कहां 3 में देखो 1 के बाद उसने 2 को छोड़ दिया भाई पहले वो 12 में था और डारेक्ट एक उसने छोड़ दिया, ये दो छोड़ दिया, इसके बाद 3 के लिए कहा Honचा, वो 6 में, तेन के लिए 6 में चाह," भाई, पहले यहां पह था 3 में,"," अब ये 4 और 5,"," तो पहले उसने एक छोड़ा," अब उसने दो छोड़ दी तो अब जो है वो तीन छोड़ेगा अब कितने छोड़ेगा तीन छोड़ेगा तो आप ने कहा जब तीन छोड़ेगा तो जो है वो आपका साथ आठ और नो छोड़ेगा अब दस में आएगा अब कहा है का दस में आएगा है दस में कहां पर दिया गया है तो अगर यह आप बारा मान के चलो कि यह वाला रोल बारा था तो एक, दो, ती छार, पांच, चे, साथ, आठ, नो, दस, तो कोई यह आपका सही है, यही तो सही है बाकी कोई भी सही नहीं है, चुंकि यह तो 9 पे हैं, यह बाकी हो को हो नहीं सकते हैं तो सब्सक्राइब तो आपका डायग्राम दिया गया है और डायग्राम एक पाइले कोशन का अंसर दीजिए को एबी सी डी में आपको एक डाइग्राम दिया गया है एक से ... आपको खुटाने कि ईमें कौन साव फॉर्त में कौन सापका फिफ्त में werस्ता का आफ सही होगा तो आप देखें तो स्रुवात में जो है यहां पे इन तीनों में सरकल है चौह थे की स्रुवात हुई है एक स्क리 क्यार से तो आखे capital बढ़ेगा बेले स्रुवात में सरकल है जोधे में आपका całक। पांचों अपका बार्ट है वो स्क॥ क्टव आएगा उपर आएगा की नीचे आएगा की बगल में आएगा की पूरा पूरा black होगा ये आपको देखना है तो आपने कहा कि जिस प्रकार से पहले दों yahaं पे क्या है a पूरा black है दूसरी बात a पहले उपर दिया गया है अब a कहां अगया middle में आगे देखो A middle में आ गया और A का ये नीचे वाला पार्ट क्या हो गया ये वाला पार्ट आपका black दिया गया ठीक है ये जो आपका सबसे पहले ये उपर था अब ये बीच में आगे कितना डिगरी ये आपका 45 डिगरी भाई 45 डिगरी इसको हम आधिय को मानते है 45 डिगरी और उपर से नीचे तक को हम मानते है पुरा 90 डिगरी ठीक है न कितना मानेंगे भाई यहां से यहां पुरा 90 डिगरी ठीक है न इस बात को धान रखिएगा तो ये है आपका 45 डिगरी ठीक है ये 45 डिगरी इसके बाद A से क्या आ गया B अब ज़रा B से C को लाओ अब देखो ये 45 डिगरी फिर नीचे आ गया 45 डिगरी फिर से नीचे आ गया और ये पूरा का पूरा आप जो है बीच में आएगा और इसका ये नीचे का पार्ट ये नीचे का पार्ट ये वाला क्या होगा बलेक होगा ये वाला पार्ट बलेक होना चाहिए तो किसमें दिया गया है फरस्ट, सेकेंड, फर्ट, फिर्ट, फिर्ट में कर सकते हैं उम्मीद करते हैं कि आज की क्लास आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी अगर आज की क्लास आपको अच्छी लगी हो आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें अगर आप न झाल झाल